नमस्कार आप देख रहे हैं सिल्क टेवी और मैं हूँ आपके साथ निशा आईए करते हैं ख़बों के शिराथ सबसे पहले नजब रालते हैं आज की हिट लाइन्स पर फॉल वैवसाई से लूट कार्ण मामले का पुलीस ने क्या खुलासा चार अपराधी गिरफ तार 16 जुलाई से शुरू हो रहे विश्वे प्रशेश आपनी मेला के तैयारियों का जाय जाले ने सुल्तान गंज पहुंचे डियाए जी उद्गाटन अस्तल का किया निरिक्षिन रंगराशियों पर युवक ने लगाया पत्नी के अफरन का रोप पिडित ने स्पी को आविदन देकर लगाई नियाई की गुहार मागलपूर जमालपूर रेलखन पर ट्रेन की चपेट में आया युवक हालत गंभेर और जहांगेपूर वैसी में कटाओ चारी दरजनों घर हुआ कोसी नदी में विलीन पलाए अंजारी अब ख़वरेव विस्तार से 25 जून की रातरी अकवर नगर पेट्रोल पंप के पास अंजाम दी गई लूट की घटना को भागलपूर पुलिस ने उद्वेदन कर दिया है असको लेकर गुरुवार को सिटी एस्पी सुर्ण परहातले प्रेस कॉन्फेंस कर लूट कार्ण में शामिल चार अपराथियों को पुलीस द्वारा गिरफतार कर लेनी के जानकारी दी गई सेटी एस्पी ने बताए कि 25 जून के रातरे सुल्तानगन से भागलपूर की ओर आरहे शाचक थाना छेत्र के रहने वाले मुहमत जहांगीर के पूत्र फॉल वैवसाई मुहमत औरंग्जेव से अपराथियों ने अकवर नगर पेश्टोल पम आम बगीजा के समेप उसकी ग्लैमर मोटर साइकिल के साथ रुपी और मोटर साइकल लूट कर उस पच्राकू से हमला कर घायल कर दिया था सीटी एसपी ने कहा कि घटना को अंजाम देने के बाद चारों अपराथी नातनगर की और परार हो गए थे जबकि अकवर नगर थाना छेत्र में इस लूट कांट के मामले दर्ज करने के बाद पुलीस अनुसंधान में जूट गई साथी उन्होंने कहा कि गिरफतार अपराथियों से घटना में सिमाल किये गए मोटर साइकिल को बरामत कर लिया गया है और गिरफतार अपराथियों की पहचार प्रहरात कुमार, अनमोल कुमार, कुनाल कुमार और धर्मराज कुमार के रूप में हुई है पुलिस ने बताया कि अनमोल कुमार उफ गोलु कुमार, प्रभात कुमार उफ छोटू और कुनाल कुमार का पुराना अपराधिक इतिहास रहा है पाग लूट लिया था और जो इनके पास 16,000 रुपय थे और इनका मॉबाइल था आई-पैड था ये सारी चीजे लूट ली थी हम लोगो ने ततकाल इस लूट में फाया दर्ज किया था और अपराधियों की पहशान की गई चारो अपराधिक रद्तार कर लिए गए हैं और लूटी गई बाइड थी और कुछ पैसे भी वरामत कर लिये गए हैं इन चारो अपराधियों का आपराधीक इत हास्रा है इसमें से तीन नात्ना अगर थाना चित चराने वाले हैं और एक अकबर नगर थाना चित रहनेवाला इसमें से एक अनमूल कुमार उफ मो नू है न में जिल गया है भागलपूर सुल्तान गंज के अजगैविनाथ था में 14 जुलाई से शुरू होने वाले विश्वे प्रशिद श्रापनी मेला की तैयारी को लेकर भागलपूर के रेंज डी आईटी विवेकान जिला अधिकारी सुबरत कुमार सेन और स्सपी बाबुराम कई अधिकारियों के साथ गुरुवार को सुल्तान गंज पहुचे जहां सभी पदाधिकारियों ने जिला और प्रकंट के अधिकारियों के साथ जहाज गंगा घाट में बने नमामी गंगे घाट का निरिक्षन करते हुए उद खाटन अस्तल कर जायजा लिया इस दोरान घाट को समतल करनी का भी निरदेश दियम ने दिया असके अलावा कच्छी कावरिया पत का निरिक्षन कर कावरिया पत में कारेश जल्द पूरा करनी को लेकर वरी पदाधिकारी उने दिशान निरदेश दिया मौके पर डीडिसी प्रतिभारानी एडियम शिपकुमार, दोसेजन डॉक्टों में शर्मा समेट संबंदित विभाग के कई पता अधिकारी और कर्मी मौजूद थे रहें। अधिकारी आशिस्त कुमार पर प्रखन के एक ग्रामी ने गंभीर आरोब लगाया है। कि सियो पहले भी कई बार इस तरह की हरकत कर चुके हैं। वह इस पूरे मामले को लेकर सियो ने ग्रामीन के सभी आरोब को गलत बताते हुए कहा कि उन्हें इस संबंद में कोई जानकारी नहीं है। और पुलीस के चार्च में सारा सच सामने आजाएगा। क्यों लेकर गया था रंगरा सियो जो है कि अपकी पत्नी को। वह लेकर गया है वह संबंद बनाने के लिए लेकर गया है वह मेरे पत्नी को। और रंगराप पर खन्व का मैं अभी जन जन दरा हूं कि उसको मैं आप पत्नी को उसके सियो साहब से चंगूल से चपा करके हूं को जल्दी पत्नी को हमको हमें हाथ करा दे। सुल्तानगंज भागलपूर रेलखंड आंतरगर तिलखपूर गउन के समीप ट्रेन की चपेट में आने से एक युवग गंभी रूप से घायल हो गया जिसकी पैचान तिलखपूर गउन नीवासी सोर की गुधन मंडल के पूद्र घंश्याम मंडल के रूप में हुई सुल्तानगंज स्थाना की पुलीस मौके पर पहुंची और घायल युवग को अस्थानी लोगों की मदद से इलाज के लिए सुल्तानगंज रेफर अस्पताल में भरती कराया जहां प्रात्मिक उप्चार के बाद खंबीर हालत में चिकिसकों ने बहतर इलाज के लिए भा गायल हो गया क्या नाम है इसका घंसियां मंदल घर कहा है इसका तिलक्तूर मांसिक संतुलन खो बेठा है है हाँ दिमाग कुछ करक है क्या नाम हो आपका सुभास मंदल के जहांगेरपूर वैसी गउं में लगतार कोसी का कटाव जारी है रसके कारण अब तक 30 से 40 घर कोसी म पलायन कर उची अस्थानों पर जाने को विवश है जबकि दूसरी जगह पलायन कर रहे लोगों को अपने समानों के साथ अपने जानमाल की चिंता भी सता रही है असको लेकर ग्रामीनों ने बताया कि घर की बचे समान के साथ मकान से तोड़े गए इट को भी साथ में ले जा रही है ताकि अगर सरकार उन लोगों को जगह देती है तो फिर से नया आश्या ना बनाया जा सके ग्रामीनों का कहना है कि अब तक उन लोगों को सरकार की और से किसी तरह की कोई सुवधा नहीं दी जा रही है रिस से उन्हें ठीक से एक समय का भोजन भी नसीब नहीं ह हो रहा है साथी ग्रामीनों ने स्थिति में भी जीले कि किसी वरी पदाधिकारियों के द्वार अब तक कटाव पिडूतों का हाल जानने नहीं पहुंचने का आरोब भी लगाया घर खाली करने आप देख रहे हैं पूरा एक दिवाल तो चली गए हमारे घर में कुछ इट भी इन सब कटाव में कट गया कहिए मुचा आस्तान दे करके बांध पे जा रहे हैं इतना कर कटा है घर तो लगवग 20 घर कट गया है 20 घर कटके नदी में चला गया है कोई अधिकारी शांसद निस्टा कोई नहीं आया है आपके नस्दी की शहर पॉंसी बिहार में एक मात्र फार्मेसी कॉलेज Modern Institute of Pharmacy जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइबरेजी जैसी अत्याधूनिक सुविधाएं अब आप भी D-Pharma और B-Pharma जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गयर सरकारी संस्था में जौब पा सकते हैं साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं इतना ही नहीं बिहार जारखंड एवं केंदर सरकार द्वारा प्रदत जात्र विर्ती का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं आईए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवा कर स्वास्त के छेत्र में उनका स्वर्निम भविश्य बनाएए ब्रेक के बाद फिर से एक बड़ आपके स्वागत हैं बढ़ते हैं अवगली खवर्क्योर नातनगर के मधसुदर पूर्थाना छेत्र आदरकर्थ भतोडिया पंचैत के बिहारी पूर गौँ में बोधवार की देरा श्वाट सरकीट के कारण एक घर में भिश्यन आग लग गई पूरी तरह से जलकर राक हो गया वैसा आगसनी की घटना में घरवालों ने भाग कर अपनी जान बचा ली लेकिन घर का सारा समान जलकर खाक हो गया घटना को लेकर प्रिट बिंदेश्वरी मंडल ने बताया कि घर में रख्या नाच और कपड़े के साथ मवेशी का चारा बच्चों की किताब समेथ सब को जलकर राक हो गया हलाकि बात में ग्रामीनों के प्रयास से आग पर काबू पा लिया गया अगर समय रहते अस्थानी लोगों ने आग पर काबू नहीं किया होता तो आगसनी से कई घर तबाह हो सकते थे आग यह साथ सर्कीट से बिहारी पूर में बदर्या पंचाज के अंडर वाड एक में बिंदस्री मंडल के घर में लगा है जिसमें उसके घर में उसका घर खपरेल का टाले कादर बुरी तरह से जल गया है परसंट और उसमें रखाव हुआ है केहूं और भुसा लगवग पचास कुंटल केहूं में 25 कुंटल जल गया है उसका मकान पूरा तरह से चोकी कुपदा लगता भरवाद हो गया है इसको में सुचनात जला दिकारियों को दे दिया है उसके चुट्टी में है उसके उसका सरकारी जो है जो है अर यो जो है अभी अनुदान जो मांग की है जो उचीद अनुदान जो है अबदा परवंद के तरह को दिया जा वही मौके से चालक को पुलीस ने गिराफतार कर दिया गिराफतार चालक की पहचान बांकर जिला निवासी अर्विंद मंडल के पूत्र अमरकांत कुमार के रूप में हुई है वही थाना देक्ष आश्यतोस कुमार ने बताए कि शराप गोटर से भागलपूर ले जाया ज पुला रहा था तुरहाल गाड़ी और चालक के उपर केज दर्श कर चालक को जेल भेज दिया गया नवगच्य अनुमंडल कार्यालाय में आपूर्ती अनुश्रवन समीती की बैठक आयोज चित हुए जिसमें पताधिकारियों को जन प्रतीनिध्यों के तल्ख तेवर कर सा करान बैठक में आपूर्ती पताधिकारियों के फोन नहीं उठाने, प्रकंट छेत्र में नहीं दिखने, डील्डो को गोताम से कम अनास दिये जाने, डील्डो द्वारा भोकताओं से रेट अधिक लेने और वजन कम देनी की बात कहते हुए जन प्रतीनिध्यों ने अपनी नाराज की जताई, वहें खरीक उतरी के जिला पाश्यक गौरफ ट्राई ने कहा कि पिछले अनुश्रवन समीती की बैठक में खरीक प्रकंट के धुरुप गंज पंच्यायत के डीलर की शिकायत की गई थी, लेकिन उस मामले में जाच हुई या नहीं, इसके जानकारी आस तक नहीं मिली, उन्होंने कहा कि रेट और वेट में आनिमित्ता के शिकायत हमेशा मिलती है, लेकिन इस पर कोई उचित कारेवाही नहीं के जाती है, जब कि धोडिया पंच्यायत में एक आतिरिक्त डीलर की प्रतिनियुक्ती करने की मांग भी की गई, इसके अरावा नबक पंच्यायत के कुछ पंच्यायतों में जो डीलर गुदाम प्रवंदक के नजदीकी होते हैं, उन्हें उसना चावल उपलप्त कराया जाता है, जब के बाकी को और वेट चावल उपलप्त करा दिया जाता है, वहीं तमाम जन प्रतिनित्यों के बात सुनने के बात नवगच कार्ण बनबाने का कारण निश्पादित करने के लिए सभी प्रखंडू के आप पूर्ती प्राधिकारी से काम लिया जा रहा है जिसके कारण वे अपने कार्याले में या छेत्र में कम नजर आते हैं मौके पर विपूर की जिरा पार्षत रेनु देवी मोयन राइन समेत काफी संख्या में जनप्रती ने भी मौचूद रहे हैं करेंगे तो उसके बाद लेकिन फिर पॉइंट को सुट आप टलिया गया है भागपूर के सुल्तान गंज में विश्प प्रशेद शाबनी मेला के शिवाद 14 जुलाई से होगे जिसको लेकर सभी विभागों के द्वारा युद्य आस्तर पर इसके तैयारी किये जा रही है वहीं बात अगर पत निमान विभाग की करें तो सुल्तान गंज के सडकों की मरमती कारे में खाना पूर्ती करते हुए केवल पैचिंग वर्क किया जा रहा है जबकि तूटी हुई सडकों को रिपेर करने का काम भी जारी है आलाकि विभाग द्वारा कारे को तेजी से किया वहीं गुरुवार को बिहार के पत निमान मंत्री नितीन नवीन भी तैयारियों के समिक्षा करने सुल्तान गंज अजगाविनाद धाम पहुचे जहां पत निमान मंत्री नितीन नवीन का स्वागत सुल्तान गंज बधायक डॉक्र ललीत नारायन मंडल सहिद भाशपा कार कर तैयारी को जाया जाने में युद्य अस्तर पर गुरवत्य पूयर्श कर आने का निरदेश अधिकारियों और कारे में जूट्टे करमियों को दिया उन्होंने कहा कि सट्वन की मरमत का काम किया जा रहा है और जल्ध ही पूरा कर लिए जाए welcome काम पुरा हुए है उसके बाद जो पूरे पैच है इस पैच भी हमारे इंजिनियर्स अभेंता के तीम पहेगी जो इसमें मुलिटीन करेंगी और अजो तीस दिन जब से कावडिया प्रतिकावडिया निया खुरू होता है उनको सभी सुधार रहे हैं और साथी साथ जो हमारा और अंत में चलते चलते फिर से एक नजर आज की हेट नाइस पर फॉल वैवसाई से लूट कार्ण मामले का पुलीस ने क्या खुलासा चार अपराधी गिरफ तार 16 जुलाई से शुरू हो रहे विश्वे प्रशेश आपनी मेला के तैयारियों का जाय जाले ने सुल्तान गंज पहुंचे डियाए जी उद्गाटन अस्तल का किया निरिक्षिन रंगराशियों पर युवक ने लगाया पत्नी के अफरनकारों पिडित ने स्पी को आविदन देकर लगाई नियाई की गुहार मागलपूर जमालपूर रेलखंट पर ट्रेन की चपेट में आया युवक हालत गंभेर और जहांगेपूर वैसी में कटाओ चारी दरजनों घर हुआ कोसी नदी में विलीन पलायन जारी पलाल इस बुलेटिन में ताही नवशकार